हाय दोस्तों, ये हीट एंड मास ट्रांसफ़र का लेक्चर नंबर 51 है और इस लेक्चर में हम एक्सटेंडेड सरफेस या fins की definition जानेंगे, इनके application, इनके टाइप्स और इनके assumptions भी जानेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए इनकी ये definition है, fins are surfaces that extend from an object to increase the rate of heat transfer. तो fins क्या होते हैं, किसी ऑब्जेक्ट पर एक्सटेंड कर दिए जाते हैं और जिनका यूज किस तरह से किया जाता है कि वो रेट ऑफ heat transfer को इंक्रीज कर देते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि जो कोई भी ऑब्जेक्ट है उसके अंदर जो इंटरनल हीट जनरेट होती है उसको वो क्या करते हैं, एनवायरनमेंट में रिजेक्ट कर देते हैं, एनवायरनमेंट में डिसिपेट कर देते हैं। जैसे कि आपने हमने शुरू से ही दो फॉर्मूले पढ़े थे कि जो Fourier law of heat conduction पढ़ा था कि क्या होता है कि minus K into A into D T upon D X. तो आप यहाँ पर देखोगे कि यदि हमें rate of heat transfer increase करना है तो हमें ए की वैल्यू इंक्रीज करनी पड़ेगी। और दूसरा फॉर्मूला क्या था आपका कन्वेक्शन के लिए, Newton's law of cooling, तो वो क्या था, Q equal to H into A into del T. तो आप यहाँ पर भी देखोगे कि यदि आपको rate of heat transfer increase करना है तो आपको ये जो एरिया है ये आपको इंक्रीज करना पड़ेगा। तो fins का जो प्रिंसिपल है वो यही है कि यदि हम एरिया इंक्रीज कर देते हैं तो rate of heat transfer increase हो जाता है। इसे देखिए, whenever the available surface is found inadequate to transfer the required heat, extended surface और fins are used. जब भी कभी जो अवेलेबल सरफेस है वो कैसा पाया जाता है, insufficient to transfer the required heat, यानी जो भी हीट हमें ट्रांसफ़र करनी है उसको वो ट्रांसफ़र करने में इनसफिशिएंट हो जाता है, तो हम एक्सटेंडेड सरफेस या फिन यूज करते हैं। तो चलिए अब इनके यूजेस जान लेते हैं। देखिए इनको कहाँ पर यूज किया जाता है, air cooled engine cylinder head, transformers, refrigerators, electric motor bodies, air conditioners, economizers और एयर कंप्रेसर्स। तो इनको यहाँ पर यूज किया जाता है। आप इनके डायग्राम देख सकते हो। ये हमारे पास क्या है, सिलेंडर हेड है और ये क्या है, ये fins हैं। तो ये कैसा इंजन है, एयर कूल्ड है। तो क्या होगा कि यहाँ से जो भी हीट इसके अंदर जनरेट होगी वो एनवायरनमेंट में डिसिपेट हो जाएगी। ट्रांसफार्मर में आप देखिए कि ये जो है ये क्या है, fins हैं। तो fins क्या करेंगे कि जो भी इसके अंदर हीट जनरेट होगी वो उसे एनवायरनमेंट में डिसिपेट कर देंगे। तो इधर की तरफ भी ये भी क्या है, fins हैं।
और नीचे देखिए, ये हमारे पास क्या है, एक इलेक्ट्रिक मोटर है। तो मोटर की सरफेस पर ये जो लाइन है ये क्या है, फिन्स। और ये क्या करेंगे, जैसे ही मोटर गर्म होने लगेगा तो उस हीट को वो आसानी से एनवायरनमेंट में डिसिपेट कर देंगे। अगर ये फिन्स ना होते तो सरफेस एरिया कुछ इनका इस तरह से होता और जो रेट ऑफ heat transfer है वो कम होता। लेकिन फिन्स लगाने की वजह से यहाँ पर सरफेस एरिया इंक्रीज हो गया और सरफेस एरिया इंक्रीज होने की वजह से यहाँ पर rate of heat transfer increase हो गया। रेफ्रिजरेटर में आपने देखा होगा कि पीछे की तरफ ये इस तरह के फिन्स लगे होते हैं, तो जिससे कि जो भी हीट आपकी वेजिटेबल या कोई भी चीज़ से ली जाती है वो एनवायरनमेंट में आसानी से डिसिपेट हो जाती है। यहाँ पर देखिए एयर कंडीशनर की ये फिन्स हैं। और यहाँ पर देखिए economisers for steam power plant, तो जहाँ पर भी बिजली या इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है तो वहाँ पर जो इकोनोमाइज़र होता है वहाँ पर इस तरह का यूज़ किया जाता है। तो आप ये जो पाइप है आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर इस तरह से ये क्या है फिन्स इस पर लगे हुए हैं पाइप पर। और लास्ट में देखिए ये क्या है, एयर कंप्रेसर। तो आपने जो शॉप होती है साइकिल रिपेयर वाली, वहाँ पर आपने इस तरह का देखा होगा, ये टंकी है जिसमें आपकी कंप्रेस्ड एयर फिल की जाती है और ये मोटर है और ये एयर कंप्रेसर है। तो यहाँ पर देखिए ये जो कंप्रेसर है इसके हेड पर भी क्या है फिन्स लगे हुए हैं। तो ये थे हमारे फिन्स के यूज। तो चलिए अब फिन्स का टाइप देख लेते हैं। देखिए फिन्स टोटल थ्री टाइप्स के होते हैं, आप इन्हें दो टाइप्स के भी बोल सकते हो। फर्स्ट टाइप जिनका क्रॉस सेक्शनल एरिया यूनिफॉर्म होता है और जो सेकंड टाइप के हैं उनका cross sectional area non uniform होता है, मतलब कि उनका क्रॉस सेक्शनल एरिया घटता बढ़ता रहेगा। और जो थर्ड टाइप है वो हमारे पास क्या है, रेडियल और annular fins. तो देखिए इनके भी सब टाइप्स हैं। देखो फिन्स ऑफ रेक्टेंगुलर प्रोफाइल या फिन्स ऑफ सर्कुलर प्रोफाइल। और जो नॉन यूनिफॉर्म टाइप हैं उनमें क्या है, देखो ट्रेपेजोइडल प्रोफाइल, कॉन्वेव प्रोफाइल और कोनिकल और टेपर्ड प्रोफाइल। और जो इसका केवल एक ही टाइप है रेक्टेंगुलर प्रोफाइल। मैं आपको इनके डायग्राम दिखा देता हूँ जिससे कि आपको समझने में आसानी रहेगी। देखो यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शनल एरिया, तो इसके दो टाइप हैं, सिलेंड्रिकल और रेक्टेंगुलर। तो आप इसमें देखिए कि ये जो सिलेंड्रिकल है इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया इक्वल है हर जगह पर। यहाँ पर भी देखोगे कि यहाँ पर भी देखो, यहाँ पर भी देखो, यहाँ पर भी देखो, तो ये जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो हर जगह पर समान है। और रेक्टेंगुलर प्रोफाइल में भी आप देख सकते हो ये जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है ये हर जगह पर इक्वल है इस फिन के।
और इन्हें देखिए, fins of non uniform cross sectional area. तो यहाँ पर आप देखोगे कि जो इनका क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो यहाँ पर इंक्रीज हो रहा है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कम है, इसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा इंक्रीज हुआ, फिर इंक्रीज हुआ, फिर इंक्रीज हुआ। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि ये जो ट्रेपेजोइडल प्रोफाइल है इसमें जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो लगातार इंक्रीज हो रहा है। और दूसरा टाइप देखिए इसका क्या है, कॉनकेव प्रोफाइल। आप इसमें देखोगे कि ये जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो धीरे धीरे से इस तरह से बढ़ता हुआ जा रहा है। तो इसका जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो यूनिफॉर्म नहीं है। और तीसरा है टेपर्ड प्रोफाइल। तो आप इसमें भी देख सकते हो कि जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो धीरे धीरे इस तरह से बढ़ रहा है। तो इसके ये तीन टाइप हैं। और जो थर्ड वाला है वो क्या है हमारा, रेडियल और annular fins. तो इसका केवल एक ही टाइप है, रेक्टेंगुलर प्रोफाइल। देखिए इसका नाम रेक्टेंगुलर क्यों है, यदि आप इसे यहाँ से कट करते हो तो आपको इस तरह से एक रेक्टेंगुलर प्रोफाइल मिलेगी, तो इसलिए ये क्या है, रेक्टेंगुलर प्रोफाइल। और ये जो रेडियल या annular fins हैं, ये देखो आप इनमें से देख सकते हो, यहाँ पर ये जो पाइप है, पाइप के ऊपर इस तरह से ये फिन्स लगाए गए हैं, तो ये क्या है, annular fins. और आप यहाँ पर भी देख सकते हो ये जो पाइप हैं इनके ऊपर क्या है, इस तरह से फिन्स लगाए गए हैं, तो ये भी क्या है, annular fins. जबकि यहाँ पर देखिए ये जो फिन्स हैं इसमें इलेक्ट्रिक मोटर में ये कैसे हैं, rectangular fins. और यहाँ पर भी ये जो फिन्स हैं ये, ये भी कैसे हैं, rectangular fins हैं, इसमें भी rectangular fins हैं। तो अधिकतर rectangular fins ही यूज किए जाते हैं। और चलिए अब हम अजम्पशंस देख लेते हैं। तो जब हम डेरिवेशन स्टार्ट करते हैं तो हमें ये अजम्पशंस लिखने पड़ते हैं। तो देखिए पहला अजम्पशन क्या है, स्टेडी स्टेट heat conduction. तो जो heat conduction इसमें होगा fins के अंदर वो कैसा होगा, स्टेडी स्टेट, यानी D T upon D tau equal to zero. इसका मतलब क्या है कि टाइम के साथ साथ यहाँ पर टेम्परेचर में कोई भी चेंज नहीं होगा। टाउ क्या है, टाइम, और टी क्या है, टेम्परेचर। तो यहाँ पर टाइम के साथ साथ टेम्परेचर में कोई भी चेंज नहीं होगा। और देखो सेकंड वाला क्या है, no internal heat generation within the fin. तो यहाँ पर हीट जनरेट नहीं होगी, यानी क्यू जी की वैल्यू क्या रहेगी, जीरो। और थर्ड वाले में देखिए material of fin is homogeneous and isotropic. तो जो फिन का मटेरियल है वो कैसा है, होमोजीनियस एंड आइसोट्रोपिक। इसका मतलब क्या है कि जो इसकी thermal conductivity है वो कैसी है, कांस्टेंट है, वो यूनिफॉर्म है।
और फोर्थ वाला देखिए, यूनिफॉर्म heat transfer coefficient. तो heat transfer coefficient यानी एच, वो भी क्या है, यूनिफॉर्म है। ये जो फिन है इसकी वैल्यू हर जगह के लिए समान रहेगी, वो यहाँ पर भी जो एच है उसकी वैल्यू एच ही रहेगी और यहाँ पर भी जो वैल्यू है उसकी heat transfer coefficient की वो भी एच ही रहेगी। और अगला वाला पॉइंट देखिए, नेग्लिजिबल कॉन्टैक्ट Thermal resistance. तो कॉन्टैक्ट Thermal resistance क्यों? क्योंकि देखो ये तो हमारे पास सरफेस है और इस सरफेस के ऊपर हमने ये फिन लगाया हुआ है, तो यहाँ पर कॉन्टैक्ट में कॉन्टैक्ट Thermal resistance क्या रहेगा, नेग्लिजिबल, यानी कि contact Thermal resistance R T H contact इसकी वैल्यू क्या रहेगी, जीरो। और इस पॉइंट को देखिए, heat conduction वन डायमेंशनल। तो जो heat conduction होगा वो कैसा होगा, वन डायमेंशनल, यानी कि जो heat conduction होगा केवल एक ही दिशा में होगा। तो यहाँ पर जो heat conduction है वो केवल इस दिशा में होगा केवल। और देखो लास्ट पॉइंट क्या है, नेग्लिजिबल रेडिएशन। तो यहाँ पर जो भी heat transfer होगी वो केवल कंडक्शन या कन्वेक्शन के द्वारा होगी, यहाँ पर रेडिएशन बिल्कुल भी नहीं होगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगली वाली वीडियो में हम rectangular fin के लिए एनालिसिस करेंगे, उसके लिए हम डेरिवेशन करेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगली वाली वीडियो में।